हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आशा करते हैं आप सब स्वस्थ होंगे। आज हम आपको क्लास फर्स्ट की जो mridang की हमारे पास वर्कबुक है उसकी worksheet 0.1 यूनिट थर्ड कराएंगे हम आपको। यूनिट थर्ड की जो वर्कशीट है 0.1 हम आपको कराने जा रहे हैं। यहाँ पे हम आपको कराएंगे this, that, those, these और Those, this और Those. ये फिल इन द ब्लैंक्स हमें कराना है बच्चों को। स्टार्ट करते हैं। पहले वर्कशीट कराने से पहले हम लिखते हैं this, that, these और Those. ये हम आपको थोड़ा सा समझा देते हैं ताकि आपको कराने में इजी हो। This singular होता है हमारे पास, दैट भी singular के लिए यूज़ किया जाता है। जहाँ पे भी एक वचन बोल सकते हैं, जहाँ पे भी हम एक वस्तु की बात करेंगे या किसी एक चीज़ की बात करेंगे तो वहाँ पे singular singular यूज़ करेंगे। Those प्लुरल होता है, प्लुरल ये भी हमारा प्लुरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा वस्तु की अगर हम बात करते हैं तो हम यूज़ करते हैं दिस और Those. अगर हम सिंगल वस्तु की बात करते हैं तो दिस और दैट। अब बात कर लेते हैं हम दिस और These. उसके बाद आता है हमारे पास दैट और Those. यदि हम दिस और These की बात करें तो यहाँ पे जो हमारे पास है कोई भी चीज़ क्लोज टू अस, जो हमारे पास है यानी कि पास में है, close to us, close to us, उसके लिए हम दिस और दैट These यूज़ करेंगे। यहाँ पे आपको समझ आ गया होगा दिस singular के लिए और ये हमारा प्लुरल के लिए। दैट और These ये singular के लिए और ये हमारा प्लुरल के लिए। ये some distance away from, away from यानी कि कुछ दूरी पे जो वस्तु है उसके लिए हम, हम दैट और Those का प्रयोग करेंगे। singular के लिए दैट लगाएंगे, प्लुरल के लिए Those लगाएंगे। अब हम एक्टिविटी देख लेते हैं। हमारे पास जो एक्टिविटी है उसकी बात कर लेते हैं। Fill in the blanks with this, that, those, these. Is एक कलरफुल काइट। ये देखो बिल्कुल पास नहीं है, यहाँ से कितनी दूरी है, तो that is a colourful kite. ये बैग बिल्कुल पास दिखाया गया है तो this is a pink bag. उसके बाद बात करें आर ब्राउन बॉल्स, और ब्राउन बॉल्स भी कहाँ पे हैं, इतने गैप पे दिखाई गई हैं, तो Those are brown balls. और उसके बाद अगर हम एप्पल की बात करें, ये बिल्कुल पास है, These are red apple. आशा करते हैं यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देख लेते हैं एन सर्कल, यानी कि हमें सर्कल बनाना है करेक्ट वर्ड पे जो दिया गया है। बुक है यहाँ पे है इस डिस्टेंस पे, दिस और दैट, जब दूरी पे है तो दैट आ जाएगा, उसको हम सर्कल कर देंगे। और ये देखिए आप बैलून दिए हैं, ये बिल्कुल पास है और नंबर बैलून्स हैं, यानी कि एक से ज़्यादा नंबर में है और पास है, तो हम लगाएंगे These are balloons. उसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारे पास फ्लावर है बिल्कुल पास है, तो This is a rose. उसके बाद देखते हैं कि शूज़ है, pair of one pair of shoes है तो यहाँ पे आ जाएगा, दूर है तो Those are shoes. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद ही आएगा। Thank you.